आपका अपनी यूटिव चनल पे आज अपन इस वाले वीडियो में सीखने वाले गर्बा का बेसिक स्टेफ जो कि आपने स्टाइडिंग में देखा ये वाले बेसिक स्टेफ है जो की 4-5 पार्ट में है पार्ट 1 भी अफलोड हो चुका है ये वाला वीडियो पार्ट 2 है इन steps को आप किसी भी song पे कर सकते हैं चाहे तो अकेले भी कर सकते हैं चाहे तो group के साथ भी कर सकते हैं आई शुरू करते हैं ठीक है, first क्या करना है आपको राइट वाले पैर को opposite side यानि कि left hand side इस तरफ 1 ऐसे tap करना है, ठीक है थोड़ा सा scout बना के like 1 और 2 में क्या करना है, right hand side वापस से जाना है 3, 4, ठीक है 5, 6, 7, start पहले 1, फिर राइट साइड जाना है 3, 4, फिर left वाले को tap करना है opposite side, hit, ठीक है फिर left hand side जाना है 3, 4 आप ऐसे जा भी सकते हैं और normally tap भी कर सकते हैं like 1, 2 और खाली, खड़े भी हो सकते हैं अगर आपने पहले कभी नहीं किये हैं तो आपको सिर्फ खड़े होना है और जैसे आप जित्ती प्रेक्टिस करोगे यह रफ होने लगेगा तो जैसे ही अपने किया hit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 जैसे ही आप स्टाडिंग में करने लगते हैं आपके पैर के अजयादा करके ऐसे होते हैं जिनको बिल्कुल नहीं आता है न तो पैर ऐसे करते हैं तो साथ में शोल्डर को भी ले जाना है पैर को थोड़ा दूर रखना है 1 और थोड़ा स्काउट बनाना है ये बाद आप चाहें तो हाथ को पीछे भी रख सकते हैं और हाथ को ऐसे भी कर सकते हैं अगर पीछे करते हो तो इस तरी के से होएगा 1 2 3 & 4 और हाथ ऐसे रखते हैं तो ऐसे लगेगा 1 2 3 4 1 2 3 4 जैसा आपको अच्छा लगे वैसा कर सकते हैं हाथ पीछे भी कर सकते हैं हाथ आगे भी जर सकते हैं 5 6 7 Start 1 2 3 4 5 6 7 & 8 इस तरह के साब 8 कर सकते हैं इसको पूरा गुरूप में भी कर सकते हैं चाहे तो, Solo भी कर सकते हैं इसी के साथ एक और स्टेप सीखते है अब आपको के करना है लेफ्ट हैंड को राइट हैंड से हिट करना है अब जिस तरव आपने हिट किया न उसी तरव घुम जाना है लेकिन हिट करता है हाथ दिखना चाहिए तो करने के बाद दोनों हाथ पीछे रखना है और त्री एंड फो ठीक है राइट वाइट पीछे राइट अब हाथ पीछे भी रख सकते हैं और को कोई कोश्टिम वेर किया हुआ है जैसे कोई गर्बा की ट्रेस पहनी हुए तो बेस को ऐसे पकड़के आप ऐसे भी कर सकते है अब आपको अगर राउंड राउंड टर्न करने है तो आपको बैक टू बैक इसी तरीके से करना है जैसे कि लेफ्ट को हिट किया रुग गया है राइट लेफ्ट फिल्ट से राइट को हिट किया इधर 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 कंटीनू करते रहना है ताकि आपका सर्कल चलता र तो आपको right left dono करना है जैसे कि आपने पहले left hand side hit किया one and two three and four फिर left hand से right hand hit right hand को hit करना है one two three and four तो आप अगर group में करते हैं तो ऐसे भी कर सकते हैं दो बार continue इधर किया फिर दो बार आपस इधर गया ताकि उक्रश चलता रहेगा और खड़े-खड़े करना चाहते है तो एक left hand side एक right hand side और थोड़ा सा turn थोड़ा बड़ा सा करना है ठीक है यह वाले step के बहुत सारे style है like three and four three and four जैसा आपको अच्छा लगे वैसा आप कर सकते हैं अभी continue right and left अपने try करते हैं five six seven start now one and two three and four थोड़ा pair three and four one and two three and four one and two three and four one and two three and four इस तरीके से आप यह try कर सकते हैं अभी अपन पहला और दूसरा step एक साथ count करते हैं eight eight count five six seven start one two three four five six seven eight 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 ठीके इस तरीके से आप यह अच्छे से सीख सकते हैं जितना इसको बार-बार repeat करोगे उतना ही अच्छा लगेगा और आप इनको किसी भी song पर आप कर सकते हैं वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना है और आपको किस टाइप के steps चाहिए वो भी आप कमेंट कीजे मैं जल्दी upload कर दूँगा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेर करना और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्स्ट्राइब भी करना ताकि इसी तरीके के वीडियो आपके पास back to back आते रहें तो मिलते हैं part 3 में जिसमें और भी नए steps होंगे, अलग steps होंगे तो इन वीडियो को आप continue follow बढ़ दे लेना, तो मिलते है part 3 में तब तक के लिए, bye bye